जय हिंद दोस्तों, मैं Sub Inspector K P Singh आप सबों का स्टडी फॉर पीसीएस में स्वागत करता हूं। चलिए आज हम आप लोग के समक्ष, जैसे मेरा ये चौथा वीडियो है, आप लोगों के समक्ष मैं पहले भी आ चुका हूं स्टडी फॉर पीसीएस में। मैंने जैसे आपको बताया था कि यहाँ पे das sir के संरक्षण में आप चीज़ों को बेहतर ढंग से एनालिसिस वे में रिजल्ट ओरिएंटेड आप लोग आगे बढ़ सकते हैं। जैसे देखिए आप लोग बोर्ड पे दिख रहा होगा कि दरोगा दो हज़ार तेईस, दो हज़ार तेईस नागपुरी सिलेबस, हम पहले भी दो तीन वीडियो होगा, आप नहीं है तो स्टडी फॉर पीसीएस में जा करके आप वहां पे प्लेलिस्ट में मेरा वीडियो पड़ा हुआ है, पड़ा हुआ है, आप जा करके देख सकते हैं। एक सेकंड मैं आपको दिखाई देता हूं। चलिए देखिए ये रहा स्टडी फॉर पीसीएस, जहाँ पे जेपीएससी बीपीएससी की सारी चीज की तैयारी होती है। देखिए यहाँ पर ये das sir है हमारे, यहाँ पे आप das sir के संरक्षण में जाकर के चीजों को और भी बेहतर ढंग से कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई है, आप जिस जाकर के जाकर के देख सकते हैं। अगर पेड लेना चाहे तो ले सकते हैं, नहीं तो अगर आप वैसे भी बहुत सारा इंफॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पे है, मेरा भी वीडियो है, मैं, मेरा भी मार्गदर्शन आपको इस चैनल पे लगातार मिलते रहेगा। चलिए आज हम क्या बात कर रहे हैं, आज हम बात कर रहे हैं आपको इससे पहले हम स्टडी फॉर पीसीएस में सारी बातों को रख चुके हैं कि स्ट्रेटजी क्या होना चाहिए, प्लान क्या होना चाहिए। This is the right time to choose the local language. यही वो समय है जो आप लोकल लैंग्वेज सही ढंग से चूजिए और अपना रैंकिंग लगा जाइए, अपना मार्ग प्रशस्त कर दीजिए, ठीक है ना। स्वयं यहाँ क्या एक कंपटीशन है, एक प्रतिस्पर्धा है, एक होड़ लगी है। यहाँ पे जब भी आप फॉर्म भरते हैं आप देख रहे होंगे दो लाख तीन लाख फॉर्म गिरता है, तीन लाख प्लस जा रहा है, उसमें से सीट बहुत कम है, आपको उसमें से रैंकिंग लगानी है, रैंकिंग लगा ली है ना। तो यहाँ पे स्वयं को कमजोर होने मत दीजिए। एक बहुत अच्छा लाइन में बोल दूंगा, आप लोग गौर कीजिएगा, इसको दिमाग में स्टक कर लीजिए। क्या कि स्वयं को कमजोर होने मत दो, क्योंकि डूबते सूर्य को देखकर लोग घर के दरवाजे बंद कर लेते हैं। तो अपने टांगों पे अपने अपने पे भरोसा कीजिए। और जैसे एक प्रॉपर गाइडेंस होता है किसी भी चीज को लेकर होता है, एक आप लोगों को क्या है, स्टडी तो है, नॉलेज तो है, एक मार्गदर्शन चाहिए, एक प्रॉपर डायरेक्शन चाहिए, जो कि आपको स्टडी फॉर पीसीएस आपको प्रोवाइड करेगा। das sir के संरक्षण में आप आगे आगे बढ़ सकते हैं। मैं भी आपको मिलूंगा एक विशेष रणनीति। तो आज हम आपको बताए थे कि नागपुरी, ठीक है ना, तो नागपुरी का मैंने कई बार कई जगह से कॉल आया कि सर एक सेचुरेशन पॉइंट के बाद मार्क्स बढ़ ही नहीं पा रहे हैं, सर पचहत्तर में कांस्टेंट हो जा रहे हैं, अस्सी में कांस्टेंट हो जा रहे हैं। तो मैं यहाँ बताऊंगा कि वो सब क्वेश्चन क्या है, कहां से आते हैं, कैसे बनेंगे, कैसे चीजों को क्लियर करना है। तो आज मैं नागपुरी का परिचय, उद्भव, विकास, इस पर बात करेंगे, लिपि पे बात करेंगे जितना हो सकेगा पॉसिबल। फिर नेक्स्ट वीडियो आपको आप लोग के समक्ष लाऊंगा। तो यहाँ चीजों को पढ़िए, यहाँ आप मेरे साथ जुड़िए, देखिए कितना कंसेप्ट क्लियर एकदम दिमाग में आप लोग के फिट कर दूंगा, एकदम इतना अच्छे ढंग से बताऊंगा कैसे क्वेश्चन बनते हैं, आपको फिर व्याकरण का पोर्शन लेके चलेंगे, शिष्ट साहित्य का पोर्शन वन केवरा भाग एक शकुंतला मिश्र जी और जो उमेश नंद तिवारी ने लिखे हैं वहां से लेकर के चलेंगे। आपको लोकगीत, लोक कथा, मुहावरे, बुझवल, पहेली, लोकनृत्य, सारा चीजों को मैं कराऊंगा विथ कंसेप्ट, प्रॉपर ढंग से, पूरा एकदम ग्राफ के माध्यम से बहुत ढंग से चीजों को लेकर आ रहा हूं। अब देखिए खुद ब खुद समझ जाएंगे। तो चलिए अब चलते हैं नागपुरी की पहली क्लास केपी सिंह के द्वारा स्टडी फॉर पीसीएस में। चलिए ये देख रहे होंगे आप लोग, ये DasSir है हमारे, आप लोग के समक्ष देख देख लीजिए। दस जनवरी से बैच बन रही है। ये DasSir के संग मार्गदर्शन में यहाँ पे आप लोग जुड़ करके मार्गदर्शन ले सकते हैं, डेमो क्लास के लिए कॉल भी कर सकते हैं, बात भी कर सकते हैं, सब वो चीज के। देखिए general studies, Jharkhand special, general science, mathematics, reasoning, ठीक है ना। अब एक और आपको बात बता देना बता देना चाहूंगा कि जो आपको ये इनके पास डेप्थ है, बहुत आ, सालों से पढ़ाने का तजुर्बा है, आप लोग उस चीज का फायदा उठा सकते हैं। एक गाइडेंस, एक प्रॉपर गाइडेंस बहुत जरूरी है। गाइडेंस तो हर जगह मिलता है, प्रॉपर गाइडेंस आपको चाहिए। स्टडी करने से काम नहीं होगा भाइयों, स्मार्ट स्टडी चाहिए। चलिए अब चलते हैं कंटेंट पे, ठीक है। चलिए अब यहाँ क्या है देखिए, अब हम नागपुरी पे चलते हैं। तो सबसे पहले देखिए नागपुरी भाषा तो चली आ रही है बहुत पहले से, अभी बताऊंगा आगे कब कब से चली आ रही है। अब क्या है गया दो हज़ार पाँच की बात करते हैं तो नागपुरी को देखिए, कोई भी भाषा को आप अगर रोजगार से जोड़ते हैं तो वो आगे बूम करेगा, आगे बढ़ेगा, उसका भविष्य आगे उज्जवल है। नहीं तो वो भाषा डेवलपिंग क्या है, धीरे धीरे वो बैठती चली जाती है और एक स्वतः एक में विलीन हो जाती है, ठीक है। अब देखिए क्या है, अब दो हज़ार पाँच में क्या क्या आया मेरा, दो हज़ार पाँच में मैं पेन बदल ले रहा हूं आप लोग के समक्ष। चलिए दो हज़ार पाँच में क्या आया, झारखंडी भाषा संस्थान का स्थापना किया गया, किसके द्वारा, तो डॉक्टर कुमारी वासंती और दूसरा क्या है डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के मदद से क्या है झारखंडी भाषा संस्थान। कौन, डॉक्टर कुमारी वासंती और डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी के द्वारा किया गया। ये रोजगार प्रदक भाषा बनाया गया इनके मदद से। दो हज़ार पाँच में जो है झारखंडी भाषा संस्थान का स्थापना कर रोजगार प्रदक भाषा बनाया गया। तो झारखंडी भाषा संस्थान का स्थापना कब हुआ, दो हज़ार पाँच में। किसके मदद से, तो इनके मदद से, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी प्लस डॉक्टर कुमारी वासंती के माध्यम से, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वीडियो को सेव भी कर सकते हैं। चलिए अब दूसरा चलते हैं, यहाँ पे दूसरा स्लाइड मेरा तैयार है, संसार का भाषा वर्गीकरण। जब भी नागपुरी क्या एक भाषा है तो हम संसार का भाषा से भारत का भाषा, भारत का भाषा से एशिया का भाषा, एशिया से भारत, भारत से झारखंड, झारखंड से नागपुरी पे चलेंगे। देखिए संसार का भाषा ये रहा आपका। तो संसार भाषा का वर्गीकरण किया गया है किसमें, महादेश के आधार पर। जाहिर सी बात है जब विश्व की भाषा बोलेंगे तो उसको महादेश के आधार पर वर्गीकृत करेंगे। तो महादेश मेरे आप जानते हैं कितना है, टोटल सात है, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, तरह तरह के साथ। तो यहाँ पे बेसिकली हमको यूरोप भी नहीं पढ़ना है, हमको क्या पढ़ना है, एशिया।
एशिया किससे बिलोंग कर रहा है आपका? भारोपीय भाषा परिवार से। एकदम ग्राफ के माध्यम से पूरा क्रिस्टल क्लियर। एशिया किससे संबंधित है? भारोपीय भाषा परिवार से। और यूरोप किससे संबंधित है? इंडो जर्मन भाषा परिवार से। ये हमको नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी किसी में ऑप्शन में आ जाता है तो इसलिए लिखा दिए कि इंडो जर्मन भाषा परिवार यूरोप से है, ठीक है। चलिए अब जब भाषा की बात करते हैं तो भाषा पढ़ते हैं, भाषा कितनी है, तो पूरे विश्व में आप भाषा देखिएगा पूरे विश्व में तो सात हजार है, याद रखिए। कितने? सात हजार। उस सात हजार में भारत में कितने बोले जा रहे हैं? तो सोलह से अठारह, याद रखिएगा। भाषा कितने भारत में बोले जा रहे हैं? तो सोलह से अठारह भाषा ऐसी हैं जो भारत में बोली जाती हैं, ठीक है। इसमें से एक स्थान भैया आपका क्या है? नागपुरी का भी है, जिसको हम आगे एक्सप्लेन करेंगे, जिसको हम आगे पढ़ेंगे कि कैसे नागपुरी हमको जॉब दिलाएगा, ठीक है। नागपुरी से हम अपनी jssc में रैंकिंग लगा रहे हैं, ठीक है ना। ये देखिए, ये एक आपका ये है, इस नागपुरी जो है, ये इस नागपुरी से हम इसमें ये सॉरी ये नागपुरी जो है, ये नागपुरी के माध्यम से हम आपको बता रहे हैं, ये नागपुरी के माध्यम से क्या है, ये नागपुरी के माध्यम से हम इसको हिट करेंगे, ठीक है ना। यहाँ से इसके सेंटर में पहुंचेंगे। इस जॉब के ये जो जॉब की श्रृंखला है, जैसे तीन सौ सीट है, चलिए one two three four five six तरह तरह के ये सब सीट है। ये एक सीट में नागपुरी की मदद से इसमें हम घुसपैठ करेंगे, ठीक है ना, एक एक जगह मार्ग प्रशस्त करेंगे। चलिए अब ये हो गया। अब दूसरा तीसरा स्लाइड पे चलते हैं हम, क्या है अब अब आ गए विश्व की भाषा से आ गए हम, क्या आ गए आपकी भारतीय भाषा पे। तो भारतीय भाषा को चार भागों में बांटा गया है। मैं पेन चेंज कर ले रहा हूँ, कितने चार भागों में बांटा गया, कौन कौन? आर्य भाषा परिवार आप देख पा रहे होंगे, आर्य भाषा परिवार, द्रविड़ भाषा परिवार, आस्ट्रिक भाषा या आग्नेय भाषा या प्रोटो ऑस्ट्रॉइड, तीनों एक ही चीज है, आस्ट्रिक भाषा, आग्नेय भाषा, प्रोटो ऑस्ट्रॉइड। और चौथा तिब्बत चीनी भाषा परिवार। तिब्बत चीनी भाषा में क्या बोली जाती है? चीनी, तिब्बती, मंदारिन, जो कि हमको नहीं पढ़ना है भैया, इसकी बात ही नहीं करेंगे, ये मेरा खत्म हो गया। अब आ गया तीन भाषा परिवार। अब तीन भाषा परिवार में क्वेश्चन पूछा जाता है, इसमें कौन कौन भाषा है? तो आर्य भाषा परिवार के अंतर्गत नागपुरी, कुरमाली, पंचपरगनिया और खोरठा है। और आपका द्रविड़ भाषा में कौन हो गया? कुड़ुक, मालतो, किसान और धांगरी। कुड़ुक, मालतो, किसान, धांगरी। आस्ट्रिक, आग्नेय भाषा परिवार, प्रोटो ऑस्ट्रेलिया में क्या है आपका? संथाली और आपका क्या आ गया? मुंडारी। क्या आ गया? संथाली और मुंडारी, ठीक है। अब यहां से देखिए लिखा हुआ है, मेरे यहाँ पे लिख के रखे हुए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, वीवीआई है, कर लीजिएगा, कई बार एग्जाम में पूछता भी है। झारखंड में कई भाषा मन परिवार है? तो तीन भाषा परिवार है, कौन कौन? तो एक पहला आप देख रहे हैं यहाँ पे आर्य भाषा परिवार, दूसरा आपका हो गया द्रविड़ भाषा परिवार, और तीसरा हो गया आपका आस्ट्रिक, आग्नेय या प्रोटो ऑस्ट्रेलिया परिवार, ठीक है। झारखंड कईठो भाषा मन परिवार है, डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन दे देगा, झारखंड में कईठो भाषा मन परिवार है तो तीन तो भाषा परिवार, दो तीन चार पांच लिख देगा। अगर अल्फा ऐसे दिया आपका संख्या दिया तीन, अगर पूछ देगा वहां पे तो कौन आर्य, द्रविड़, आस्ट्रिक, एक और तिब्बत चीनी डाल देगा, बोलेगा इसमें कौन सा झारखंड में कईठो भाषा मन परिवार, इसमें कौन सा झारखंड का भाषा मन का परिवार नहीं है, तो आपको तिब्बती चीनी कर दीजिएगा। तो यहाँ क्लियर हो गया। अब चलिए आगे, अब चलते हैं आर्य भाषा, देवनागरी कैसे बनी। तो देखिए आर्य भाषा जो है, आर्य भाषा जिसे हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, एंशिएंट मॉडर्न मेडिवल, उसी तरह आर्य भाषा से हमारा क्या बना, आधुनिक आर्य भाषा। आर्य भाषा से क्या बना, आधुनिक आर्य भाषा। आधुनिक आर्य भाषा के फॉर्मेशन से हमको क्या बना, नागपुरी। आधुनिक आर्य भाषा के फॉर्मेशन से मेरा क्या बन गया, नागपुरी। और नागपुरी जो है यहीं से हमारा नागपुरी मिला। बेसिकली देखिएगा यहाँ से इंपॉर्टेंट कुछ फैक्ट तो लिखे हैं। आर्य भाषा में चार लिपि का प्रयोग हुआ, कितना, चार लिपि का। कौन कौन, पहला आपका देख रहे होंगे, पहला आपका है एक, आपका पहला क्या आपका है, पहला आपका है बंगला लिपि, दूसरा आपका हो गया कैथी लिपि, तीसरा आपका हो गया रोमन लिपि, चौथा देवनागरी लिपि, ठीक है। आज जिसमें याद रखिएगा कि देवनागरी लिपि में सबसे अधिक साहित्य की रचना कहाँ हुई है, तो याद रखिएगा देवनागरी लिपि में सबसे अधिक साहित्य की रचना कहाँ हुई है, तो भैया देवनागरी लिपि में हुई है। क्वेश्चन पूछ सकता है। एक कैथी लिपि है, लिपि का बहुत ज्यादा डिस्क्रिप्शन बुक में भी नहीं है, तो आपको हम लिपि से जितना भी है बता करके आपको लिपि से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा देंगे जो उससे बाहर नहीं आएगा एग्जाम में, वही सब में से आएगा, एकदम मतलब तय है, एकदम इतना अच्छा ढंग से करा देंगे आपको, ठीक है। ये सब जो बता रहे हैं इसका हम ऑब्जेक्टिव फॉर्म भी बाद में लेकर के आप लोग के लिए आएंगे, ठीक है। रोमन लिपि, रोमन लिपि देखिए यहाँ पे है और देवनागरी लिपि। चलिए अब ये भाषा क्या है, ये भाषा भाषा शब्द से बना है। बेसिकली Hindi में भाषा ऐसे लिखते हैं, नागपुरी में ऐसे लिखते हैं, कुछ डिफरेंस है जो कि चीजों को आगे बढ़ेंगे वो क्लियर हो जाएगा कि क्या नागपुरी में किस भाषा को कैसे लिखते हैं, कौन सा वर्ड यूज नहीं होता है, कौन सा अल्फाबेट यूज नहीं होता है, समझे कि नहीं। तो चलिए ये हो गया आपका आर्य भाषा परिवार। <clears throat> दूसरा चलिए अब देखिए नागपुरी, अब आ गए हम वहां से, अब उसमें आता है नागपुरी का उद्भव। तो नागपुरी का उद्भव क्या हुआ, देखिए नागपुरी तो जाहिर सी बात है झारखंड की आदिम प्रजाति से ही निकला होगा, आदिम प्रजाति लोग ही बोलते होंगे। तो झारखंड की आदिम प्रजाति से मैं कौन था, एक नाग प्रजाति, और यही नाग प्रजाति की एक शाखा क्या थी, सदान। ये शाखा क्या थी, सदान, और यही सदानों की भाषा आपकी थी नागपुरी। नागपुरी का उद्भव झारखंड की आदिम प्रजाति, आदिम प्रजाति में नाग प्रजाति, नाग प्रजाति में सदान, सदान की भाषा नागपुरी। सदान क्या है, जिसको गैर आदिवासी बोला जाता है, देख लीजिए सदान क्या है, गैर आदिवासी बोला जाता है। सदान जो है गैर आदिवासी। अब देखिए सदान का सबसे प्रमुख जाति था कौन, ये नाग जो प्रजाति था ये सदानों का सबसे प्रमुख जाति था, ठीक है। और इसी का वर्णन, नाग प्रजाति का वर्णन उत्तर महाभारत काल में मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब देखिए यही नाग प्रजाति जो है, यही नाग प्रजाति जो है फनी मुकुट राय के समकालीन थे, और ये इन्होंने चौसठ ईस्वी में, देखिए चौसठ ईस्वी में नागपुरी को अपनी राजभाषा बनाया। क्या है, तो फनी मुकुट राय जो है, के नाग प्रजाति जो है फनी मुकुट राय के समकालीन थे। फनी मुकुट राय ने चौसठ ईस्वी में नागपुरी को अपनी राजभाषा बनाया, ठीक है, क्लियर है। इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या वीडियो को सेव करके रख सकते हैं, आगे देख आगे देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में पड़ा रहेगा आपका, ठीक है ना। ये हो गया क्लियर। यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, आगे हम और क्लास में आपको क्वेश्चन कराएंगे। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी। जैसे झारखंड में Hindi में भी कई विद्वान हुए, तो नागपुरी में भी कई विद्वान हुए जिन्होंने अपना योगदान दिया नागपुरी में, चीज़ों को बढ़ाया, सिखाया, उसको संचित किया, लोगों तक फैलाया, ठीक है ना, इम्प्रूवमेंट लाया। तो इन्होंने क्या है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी ने क्या कहा, दो बातें इन्होंने कही कि चौसठ ईस्वी के आसपास मदरा मुंडा के राजकाल में नागपुरी का उद्भव को माना। क्या किया, चौसठ ईस्वी के आसपास मदरा मुंडा के राजकाल में नागपुरी का उद्भव माना। ये कथन किनका है, डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी का। और दूसरा क्या बोला इन्होंने कि भौगोलिक विस्तार 21 डिग्री उत्तर से 25 डिग्री उत्तर और तिरासी डिग्री से सतासी डिग्री पूर्व अक्षांश तक आयताकार के रूप में माना। डॉक्टर विश्वेश्वर प्रसाद केसरी क्या बोलते हैं कि चौसठ सौ ईस्वी के आसपास जो है मदरा मुंडा के राजपाल में नागरिकपुरी के उद्भव को माना और 21 डिग्री से 25 डिग्री उत्तर, तिरासी डिग्री से सतासी डिग्री पूर्व अक्षांश तक आयताकार में नागपुरी के इन्होंने जिक्र किया कि इतना देर में ये नागपुरी का फैला हुआ है। इनके अनुसार सबों का अपना अपना कथन है। यही सबसे क्वेश्चन आता है जो कि समझ में नहीं आता है, जो बाउंस कर जाता है कि सर ये तो क्वेश्चन बना ही नहीं। तो फैक्ट्स को ऐसे लेकर के चलेंगे, ग्राम के माध्यम से लिख लीजिए, कभी भी एग्जाम आएगा तो एक बार कॉपी पेज पलटिएगा, क्रिस्टल क्लियर होते चल जाएगा, सारा चीज फिक्स होते चले जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए क्या है कि कुछ जो है नागपुरी भाषा कैसे फला फूसा। जाहिर सी बात है कि हम और आप सिर्फ बोलेंगे तो तो फलेगा फूलेगा नहीं। तो कई ऐसी जनजाति थे आदिम लोग जो नागपुरी को संपर्क भाषा के रूप में मना लिए। चलिए देखते हैं क्या है। देखिए बैगा, बंजारा, बिरजिया, बेदिया, बिंजिया, गोड़ाइत, चिकबड़ाई, खरवार, ये चिकबड़ाई है, लोहरा, बिरहोर, ये सब को क्या है, ये सबों की अपनी भाषा नहीं थी। देखिए लिखा हुआ है अपनी भाषा नहीं थी, तो इन्होंने क्या किया, ये नागपुरी को ही संपर्क भाषा के रूप में प्रयोग करते थे। इनकी अपनी भाषा नहीं थी तो नागपुरी की संपर्क भाषा में करते थे, तो इतने इतने लोग करते थे, तो जाहिर सी बात है कि नागपुरी फूला, वहां से उसको क्या बोलते हैं, वो आगे की ओर बढ़ा, लोगों के संपर्क में ज्यादा लोग नागपुरी यूज करने लगे। अब देखिए कुछ आदिवासी समूह जिनकी अपनी भाषा थी फिर भी वो नागपुरी को प्रयोग करते थे संपर्क भाषा के रूप में, उनकी अपनी भाषा थी लेकिन फिर भी वो क्या करते थे कि लोगों से कनेक्ट करने के लिए, खरीद बिक्री करने के लिए, बात करने के लिए, हालचाल लेने के लिए नागपुरी का प्रयोग करते थे, ठीक है ना। नागपुरी बड़ा ही मिठास भरा भाषा है, ठीक है ना। मुझे तो बहुत अच्छे से बोलने नहीं आता है, लेकिन जिन्हें आता है वो आप सुनिएगा बहुत अच्छा लगेगा। एक तरह से ये कनेक्टिंग पीपुल है, जिसे होता है नोकिया कनेक्टिंग इंडिया, उसी तरह ये जो नागपुरी है आपका, ये कनेक्ट करता है लोगों को, कनेक्टिंग भाषा है, ये ब्रिज भाषा के रूप में कार्य करता है। ये भी क्वेश्चन पूछता है कि नागपुरी को ब्रिज भाषा किसने कहा है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो आपको देखना होगा जिस तरह से ये अभी इससे पहले हम पढ़े ना यहाँ पे कि इन्होंने ये कहा, दो स्टेटमेंट था, तो उसी तरह उनका भी एक स्टेटमेंट है किसी का, आगे बताएंगे हम नेक्स्ट क्लास में सब। तो उसी तरह ब्रिज भाषा के रूप में कार्य करता है, तो यहाँ से भी नागपुरी फला फूला। चलिए अब देखते हैं नागपुरी भाषा का परिचय। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछता ही पूछता है, जो हम बता रहे हैं एक से पांच क्वेश्चन कवर करेगा स्टार्टिंग से जो बता रहे हैं, और अभी एक दो लेक्चर और आएगा इस पर मेरा, लिपि, उद्भव, विशेषता, ये सब में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट नागपुरी कुछ जो होता है, जो शुरुआत में जो कथन जो दिए गए हैं, मतलब जो विद्वान लोगों के द्वारा जो नागपुरी लिखे हैं उनके द्वारा, तो वो सबसे क्वेश्चन आता ही आता है। यहाँ से एक से पांच क्वेश्चन रहने की संभावना है आपकी, ठीक है ना। अब देखिए एक क्वेश्चन यहाँ से पूछता ही पूछता, बराबर पूछता है कि नागपुरी भाषा का परिचय में नागपुरी के क्या क्या नाम है, ठीक है ना। तो नागपुरी क्या क्या नाम है उस पर हम चलते हैं। देखिए एक हो गया पहला नाम सदानी, दूसरा सदरी, तीसरा सादरी, चौथा नागपुरिया, चौथा नगपुरिया, पांचवा नागपुरिया। इसको आप एक में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, चार प्लस पांच को एक में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। एक्चुअली आकार का मात्रा का डिफरेंस है, तो कहीं ऐसा नहीं हो जाए कि बोले कि सर आप तो उसमें आप बताए नहीं थे। तो ये नागपुरिया नागपुरिया, छठा छोटा नागपुरिया, सातवां गंवारी, आठवां गंवली, नौवां सदरी कोरवा, दसवां दिकू काजी। तो दस तरह का नागपुरी का नाम है। कोई तीन नाम देता है, चौथा में देवल सभे कर देगा, तो आपको देवल सभे करना है, खाली नाम याद रखना है। अब कुछ और ऑप्शन देगा तो उसमें लिख देगा कौन देवनागरी का आपका नागपुरी का नाम नहीं है, तो उसमें छांटना होगा कौन नहीं है, तो ये दस याद रखिएगा तो ना छांट पाइएगा आप। तो यहाँ क्लियर है। अब उसमें सदानी कुछ खास इंपॉर्टेंट रखता है, कैसे देखिए, नागपुरी का सबसे पुराना नाम क्या है? सदानी। एकदम वीवीआई है, ये पूछ देगा क्वेश्चन डायरेक्ट कि नागपुरी का सबसे पुराना नाम क्या है, तो सदानी है। दूसरा क्या देखिए, छोटा नागपुर की भाषा के रूप में कौन जाना जाता है, तो छोटा नागपुर की भाषा के रूप में सदानी जाना जाता है। तो क्वेश्चन यहीं से कुछ कुछ फंसाते हैं कि सर हम नागपुरी के नाम तो पढ़ लिए दस नाम, लेकिन क्वेश्चन पूछ दिया कि नागपुरी का सबसे पुराना नाम। नागपुरी भैया दसों नाम है, अब कोई टाइमिंग तो है नहीं कि पहले ही बोला गया दूसरा ही बोला गया, दसों पढ़े लेकिन तो आया नहीं। तो क्वेश्चन यहीं पे ट्विस्ट करता है, यहीं पे ढंग से क्रिस्टल क्लियर होकर पढ़ना है कि नागपुरी का सबसे पुराना नाम क्या हो गया, सदानी। आप सब पढ़े, टोटल कंसेप्ट आपके पास है, लेकिन बस एक क्वेश्चन यहां से उठा के रख दिया, आप जीरो बना नहीं पाए, गलत बनाए तो वन एक मार्क्स नेगेटिव लेकर के आ गए, और सही बनाए तीन मार्क्स लेके आए। सब चीज पढ़े आप, दसों नाम आपको याद है दिमाग में, एकदम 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 क्रिस्टल क्लियर आप बोल दीजिएगा, एकदम सदानी, सदरी, सादरी, छोटा नागपुरिया, ना, नागपुरिया, नागपुरिया, गंवारी, दिकू काजी सब बोल दीजिएगा, लेकिन वही क्वेश्चन आएगा तो मिस हो जाएगा। तो चीजों को पूरे अच्छे ढंग से पढ़ना कि नागपुरी का सबसे पुराना नाम क्या है, तो सदानी। ये सब क्वेश्चन कराएंगे आगे हम ऑब्जेक्टिव फॉर्म में, जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो लेके आएंगे। पहले आपको व्याकरण, व्याकरण के साथ साथ मिक्स मैच मैच करके चलेंगे, कभी व्याकरण तो कभी शिष्ट साहित्य, तो कभी लोकगीत, कभी लोक नृत्य, कभी आपका बुझवेल कथा पहेली, फिर कथा कहानी, सब चीज़ों को लेकर के ढंग से चीज़ों को बहुत अच्छे ढंग से पूरा एग्जाम ओरिएंटेशन में लेकर के चलेंगे। ठीक है, तो इतना ही है। आप लोग चीज़ों को एक बार वीडियो को रिवाइंड करके देखिए, आप लोग को समझ में आ जाएगा क्रिस्टल क्लियर कैसे होता है। ठीक है ना, बहुत अच्छे ढंग से सारा चीज़ों को रखें, आप लोग वीडियो को रिवाइंड करके देख सकते हैं। ये DasSir के में नागपुरी का बैच स्टार्ट हो रहा है, आप लोग इसमें मतलब इनरोल हो सकते हैं, आप इंक्वायरी कर सकते हैं, डेमो क्लास ले सकते हैं। मेरी भी वीडियो पड़ी है, आप जाकर के देखिए। मैं यहाँ से जुड़ा हूँ, आपको बीच बीच में आप लोग को मार्गदर्शन के लिए आप लोग के समक्ष आता रहूंगा। ठीक है, चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ठीक है ना। चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा तक आपको सब्सक्राइब कीजिए। ये आपका स्टडी फॉर पीसीएस चैनल जो है यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टडी फॉर पीसीएस चैनल को है, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पे सब्सक्राइब है आपका, ये सब्सक्राइब देखिए यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये सब्सक्राइब का बटन पे यहाँ पे क्लिक कीजिए, बेल आइकन आप लोग प्रेस करके रख लीजिए, नोटिफिकेशन भी आप लोग को समय पे मिल जाएगा। बहुत सारा वीडियो पड़ा हुआ है, बहुत सारा एकदम पूरा एकदम एग्जाम, पूरा आपका एकदम क्या बोलते हैं एग्जाम ओरिएंटेशन, एकदम नॉलेजफुल वीडियो पड़ा हुआ है। आप बस देखिए चीज़ों को, सारा चीज़ फ्री पड़ा हुआ है, आप अच्छे से नॉलेज गेन कीजिए, आपको समझ में आएगा कि क्या क्वालिटी है। ठीक है, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। ठीक है, चलिए मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और स्टडी पे फोकस्ड रहिए। फिर मिलते हैं बहुत जल्द आप लोगों के समक्ष स्टडी फॉर पीसीएस में।